हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी दोस्त फ्राज्ची आपके साथ विदेशों में घूमना हर किसी को काफी टचन होता है लेकिन हमारे भारत में भी इसकी कई सारे जगे हैं जो कि विदेशों से भी जादा खूबसुरत है वही इन जगों पर कहीं पर प्लेन से जाया जाता है तो कहीं पर प्रेंड्स इनके बेहत खूबसुरत होते हैं तो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वहले हैं उन खूबसुरत से प्रेंड्स के बारे में जो कि आपको बेहत मन पहुप लगेंगे और उनका सफर आपको मन जिल से भी जादा खूबसुरत लगेगा तो पालंपूर के कई पूलों और चाय पागानों से होकर गुजरने वाली यह ट्रेन अपने रूट के दोरांग खुपसूरती से लोगों का मन मौलेती है इस ट्रेन से यह ट्रेन से यात्रा के दोरां पाहर सुनहरी रेट का खुपसूरत नजारा आपके सफर को और भी यादगार बना देगा नमबर तीन पर है flying, mid to parium और Łटी ऊटी भिभारत की घुमने वाली खुबस्रत लोकिशन्स में से एक है वही mid to parium से ऊटी तक का निलगीरी mountain railway का यह सफर बेहत खुबस्रत होता है निलगीरी mountain railway 46 km लंब लंबाइग single railway track है जो मेट्टू पालियम शहर को उट्टक मंडलम शहर से जोडता है इस ट्रेन से सफर के दोरान आपको घने जंगलो और सुरंग से होकर प्रक्रती के खुबसूरती का दर्शन होगा जो आपकी यात्रा को और भी यादगार बना देगा नमबर तीन पर है कालका से शिमला का सफर कालका शिमला टॉय ट्रीन रूट शिमला आने वाले परिटकों के लिए आकर्शक का प्रमुक केंद रही वहीं शिमला पॉशने के लिए इस रूट से आने पर शिमला की असली खुबसूरती देखने को मिलती है इस रोट से यात्रा करने पर आप खूबसरुत हसीन वादियों के मनोरम द्रश्च का तर्शन कर सकेंगे साथ ये अंधेरी पतली सुरंगों से गुजरती हुई गने जंगलों और पहाडों के द्रश्च आपका मन मोहलेंगे लिस में अगला नमबर है मुंबई से गोवा तक का सफर अगर आप मुंबई से गोवा तक का ट्रेवल कर रहे हैं तो आपको मंडोवी एक्सप्रेस से यात्रा करनी चाहिए गोवा की खूबसूरती वैसे तो देखने लायक है लेकिन इस मंजिल तक पहुशने के लिए उसका रास्ता भी बेहत खूबसूरत और देखने लायक है मंडोवी एक्सप्रेस से यात्रा करते समय आप शोटी-शोटी गावों और घने खूबसूरत जंगलों की खूबसूरती का आनन भी ले सकते हैं लेस में अंगला नंबर है वास्पोडी गामा रूट गोवा जानी के लिए एक और बेहत खूबसूरत रूट है वास्पोडी गामा इस रूट से जाते वे ट्रेन गोवा से दूद सागर से होते वे निकलती है इस द्रश्य को सभी ने बॉलिवोड की सुपर हिट फिल्म चैनने एक्सप्रेस में भी देखा होगा ये रूट और इसके खूबसूरत नजारे मन महोने के लिए काफी है लिस्ट में अगला नंबर है न्यू जलपाई गोड़ी से दारजिलिंग का सफर दुनिया के विबन हिस्सों से लोग दारजिलिंग गुमने आते हैं और दारजिलिंग हिमालयान रेलवे पर जरूर यात्रा करते हैं यह नेरो गेज रेलवे स्टेशन यूनेसको के विश्वदरोहर की सूची में शामिल है टॉय ट्रेन जब खूपसरत पहाड़ों के बीच से गुजरती है तो यह ट्रेन रूट लोगों का मन मोह लेता है लेसमे अगला नंबर है महरास्ट से करनाटक का सफर करनाटक और महारास के बीच ये रेलवे रूट बीहत खूपस्रत वादियों के बीसिक गुजरता है इन में नदी, जील, चटाने और पहाड शामिल है यह रूट करीब 700 किलोमेटर लंबा है और इसके बीच 120 रेलवे स्टेशन आते हैं इसे देखने के लिए बारत और दुनि सा हील स्टेशन मारेथन अपनी खूपसूरती के वज़ा से परिटकों के लिए आकर्शन का केंद्र बना रहता है यह करीब 2650 किलोमेटर की उचाई पर इस्थे थे नरेल से मारेथन के बीच टॉय ट्रेन के जरिए हील टॉप का सफर काफी रोमांचित होता है इस टॉय ट् इतना खूपसूरत है कि आप इनसे अपने नजरे नहीं अटाप आएंगे कॉंकन तट से गुजरती हुई ट्रेनों के एक तरफ अरब सगर नजर आता है तो वहीं दूसरी तरफ सहयातरी के पहार नजर आते हैं रास्ते में कई खजूर के पेड़ दिखाए देते हैं और सा ट्रेन रूट भी बेहत खूपसूरत है वैसे तो यह जम्मू से बारा मुला तक जाने के लिए हैं लेकिन अभी ट्रेन से भी छोटे से हिस्से में चलती है कश्मीर रेलवे की खूपसूरत यात्रा आपके सफर को और भी यादगार बना देगी बारा मुला से बनिहाल का य अगला नंबर है मंडपम से रामेशुरम का ट्रेन रूट अगर आप समुद्र के रोमांच का अनुभव लेना चाहते हैं तो मंडपम रामेशुरम ट्रेन रूट आपके लिए एकदम पॉफेक्ट रहेगा इस रूट पर समुद्र के ऊपर से गुजरती हुई ट्रेन एक गंटे के इस सफर में आप बिल्कुल नए तरह के अनुभव का एहसास करेंगे आपको बता दे ये एक मात्रेसा रेलमार्ग है जो इससे गुजरती समय समुद्र की सुन्दरता को समाहित करता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही आपको हमारा आज का ये व जब कब दी